Hello everyone, welcome to the Ashish motohub. आज बात करने वाले हैं महिंद्रा की rough and tough seven seater SUV Mahindra Scorpio Classic 2023 के बारे में, जो 2002 से इंडियन मार्केट में राज कर रही है। एंड इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है मात्र तेरह लाख रुपए एक्स शोरूम से और टॉप एंड जाता है सोलह लाख इक्यासी हज़ार एक्स शोरूम तक। और अभी आपके सामने खड़ा है इसका सबसे बेस्ट एस वेरिएंट। अभी तक आपको एस और एस इलेवन वेरिएंट देखने को मिलते थे, अब लेकिन आ चुका है एस फाइव वेरिएंट भी, जल्दी आपको शोरूम्स पे दिखने वाला है। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। तो स्कॉर्पियो क्लासिक के अंदर आपको टोटल पांच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, white, black, silver, red and grey. लेकिन सबसे ज़्यादा इसका व्हाइट और ब्लैक कलर ही बिकता है। ट्रांसमिशन की बात की जाए तो सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन है, कोई ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं मिलेगा और सिर्फ और सिर्फ डीजल इंजन का ऑप्शन है। 2.2 लीटर का एमहॉक डीजल इंजन, जिसमें आपको 130 bhp की पावर और 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। माइलेज की बात की जाए तो 15 से 16 किलोमीटर पर लीटर तक का माइलेज देखने को मिल जाता है इस सेवन सीटर एसयूवी के अंदर। वारंटी की बात की जाए तो दो साल और पचहत्तर हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है आपको महिंद्रा की तरफ से। आप चाहें तो इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। और स्कॉर्पियो क्लासिक की जो लोकप्रियता है ना, स्कॉर्पियो एन आने के बाद भी कम नहीं हो रही है, लोग उतना ही इसको पसंद कर रहे हैं। तो फ्रंट प्रोफाइल में देखेंगे काफ़ी बड़े आपको मस्कुलर से लुक्स मिलते हैं, भले ये बेस वेरिएंट है लेकिन इसको मॉडिफाई करके लोग इसको टॉप जैसा बना लेते हैं। अब बात करते हैं इसके की की, तो सबसे बेस वेरिएंट में आपको नॉर्मल सी की मिलेगी, जिसमें आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो, कोई यहाँ पे आपको रिमोट की नहीं मिलती, कोई बटन आपको नहीं मिलेंगे, आपको बाहर से लगवाना पड़ता है। इसमें सेंटर लॉकिंग जैसा इसमें लगी हुई है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर और अंदर देखेंगे आपको क्या कुछ फीचर्स मिलेंगे इस बेस वेरिएंट में। फ्रंट से बात की जाए तो यहाँ पे आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो। ग्रिल की बात की जाए तो फुल ब्लैक फिनिश में आपको ग्रिल मिलती है। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको क्रोम एलिमेंट्स देखने को मिल जाते हैं। ग्रिल के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प्स की, जो आपको मिलते हैं हेलोजन में। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाती है। टॉप में जाएंगे तो वहां पे आपको प्रोजेक्टर का ऑप्शन प्लस ऊपर आपको आईब्रो देखने को मिल जाती है। जब आएंगे नीचे तो ये जो फॉग लैम्प्स आप देख रहे हैं ये एज अ एसेसरीज यहाँ पे इंस्टॉल किए गए हैं और टॉप में आपको डीआरएस की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाती है। जब आप सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फेसिया नजर आने वाला है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो 180 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है स्कॉर्पियो क्लासिक के अंदर। नीचे आपको कोई सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट नहीं दी जा रही, पूरा ब्लैक फिनिश में मिलेगी। ये इसका हुड स्कोप जो कि देखने में काफी अच्छा सा लग रहा है। अगर बोनेट की बात की जाए तो काफी कट्स एंड क्रीजेस देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो जो आप ये रूफ रेल्स देख रहे हैं ना, ये ऐसा एसेसरीज यहाँ पे इंस्टॉल की गई है, आपको स्टॉक गाड़ी में देखने को नहीं मिलती है। ये तो गई फ्रंट के बाद। अब चलते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से भी देख लीजिए भाई, ये बेस वेरिएंट है तो यहाँ पे आपको कोई व्हील कवर्स वगैरह ऑफर नहीं किए जाएंगे। डायमेंशंस की बात की जाए तो चौवालीस सौ छप्पन एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ बीस एम एम आपको विड्थ देखने को मिल जाती है और उन्नीस सौ पंचानवे एम एम आपको यहाँ पे दी जाएगी हाइट। एंड ये इसके काफ़ी बढ़िया स्टील रिम जो मिलता है आपको सत्रह इंच के। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको डायमंड कट अलॉयज मिलेंगे। इतना कुछ सस्पेंशन का travel, steel wheel and centre में आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो। टायर सेक्शन की बात की जाए तो दो सौ पैंतीस पैंसठ आठ सत्रह का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाएगा। एंड ऊपर देखेंगे यहाँ पे काफ़ी चौड़ी सी क्लैडिंग।
अब बात की जाए फेंडर की तो यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए जो आपको मिलते हैं body colour, manually adjustable and manually foldable हैं। गाड़ी के अंदर आपको लीवर सा मिलेगा जिनके थ्रू आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं और फोल्ड करने के लिए आप अपने हाथों से इनको फोल्ड करना पड़ेगा एंड एडजस्ट करने के लिए आपको लीवर सा मिलता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये दिया गया हुआ है ये टॉगल जिसके थ्रू आप अपने ओ आर वी एम को एडजस्ट कर सकते हैं। ऊपर रूफ की बात की जाए तो आपको फ्लोटिंग रूफ देखने को मिलेगी एंड ये जो रूफ रेल्स आप देख रहे हैं ये एज ए सीरीज यहाँ पे इंस्टॉल किए गए हैं। एंड ये देखेंगे Scorpio की यहाँ पे आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है। ये फुट स्टेप चढ़ने उतरने के लिए गाड़ी का व्हील भी काफ़ी अच्छा है, छब्बीस सौ अस्सी एम एम का। रियर व्हील्स में आपको ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती है एंड पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग देख सकते हो। एंड रियर से भी देख लीजिए काफ़ी मस्कुलर से आपको लुक्स मिलते हैं और यहाँ से आप डलाएंगे अपना D E F diesel exhaust fuel. आप चलते हैं इसके टेलगेट की तरफ और एक एक फीचर्स को कवर करते हैं, क्या कुछ मिलता है इसके बेस वेरिएंट में। तो ऐसे कुछ दिखती है स्कॉर्पियो क्लासिक रियर से, काफी बढ़िया मस्कुलर से लुक्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। एंड ये जो ऊपर स्पॉइलर देख रहे हैं ना, ये ऐसा एसेसरीज यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है। ये इसका हाई माउंट स्टॉप लैम्प, कोई डिफॉगर वगैरह नहीं मिलेगा। महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो और यहाँ पे आपको स्कॉर्पियो क्लासिक और एस वेरिएंट की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। बात की जाए इसके टेल लैम्प्स की, जो आपको मिलते हैं पिलर शेप में, काफी बढ़िया से लग रहे हैं देखने में। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर। यहाँ पे आपको माइक्रो हाइब्रिड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे बम्पर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स एंड ये फुट स्टेप चढ़ने उतरने के लिए। आप चलते हैं लेफ्ट साइड, तो ये इसके मैट ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स और इधर आपको मिलेगा फ्यूल फिलर कैप। इसको ओपन करेंगे, यहीं से आप डलवाएंगे डीजल। साठ लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। अब चलिए इसका थर्ड रो ओपन करते हैं, वहां पे देखते हैं कितना क्या स्पेस आपको मिलने वाला है। तो ये इसके मैट ब्लैक फिनिश में door handles and door pad आप देख लीजिए, बिल्कुल सिंपल सा आपको मिलेगा। एंड ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल, ये इसका डोर ओपनर ब्लैक फिनिश में। स्पेस की बात करें तो ऐसा कुछ आपको पूरा सीटिंग अरेंजमेंट मिलता है। अगर इन सीट्स को आप फोल्ड कर देते हैं पीछे की दोनों तो 460 लीटर का बूट स्पेस बन जाता है। एंड इन लीवर के थ्रू आप अपने फ्यूल कैप वगैरह को भी ओपन कर सकते हैं। तो आमने सामने की पूरी सीटिंग है यहाँ पे, फैब्रिक की सीट्स आपको मिलेंगी और इन ग्लास पैनल्स को भी आप ओपन कर सकते हैं वेंटिलेशन के लिए। तो ये थोड़ा सा ओपन हो जाते हैं जिससे कि एयर सर्कुलेशन काफ़ी अच्छा रहता है। आप चलिए थर्ड रो को बंद कर देते हैं, चलते हैं सेकंड रो की तरफ, वहां पे बैठ के देखते हैं कितना क्या लेग रूम हेडरूम आपको मिलने वाला है। और इस एस वेरिएंट की प्राइसिंग की बात की जाए तो बारह लाख निन्यानवे हज़ार एक्स शोरूम प्राइस का लगभग पंद्रह लाख रुपए की आपको ये ऑन रोड Lucknow पड़ती है। तो ये इसके matte black finish door handles, door pads की बात की जाए तो सिंपल से आपको यहाँ पे पूरा देखने को मिलता है बेज फिनिश में। एंड ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल, ये इसका डोर ओपनर, कोई स्पीकर की प्लेसमेंट आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी। एंड सेकंड रो की बात की जाए तो इतना कुछ आपको लेग रूम हेडरूम दिया जा रहा है। पीछे मिलते हैं आपको दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे, एडजस्टेबल है ये। सेंटर में आपको कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलेगा इसके बेस वेरिएंट में। आप चलिए अंदर बैठ के देखते हैं कितना क्या आपको स्पेस यहाँ पे बैठने के बाद मिलने वाला है।
तो अंदर बैठने के बाद देखेंगे इतना कुछ आपको मिलेगा लेग रूम, थाई सपोर्ट आपको ठीक ठाक सा देखने को मिल जाता है। एंड इसकी जो सीटिंग है ना काफ़ी ऊंची रहती है स्कॉर्पियो क्लासिक की। एंड आगे सीट पे आपको पॉकेट्स, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स, एसी के वेंट्स, अंदर का पूरा इंटीरियर, ऊपर आपको मिलता है ग्रैब हैंडल, कोट हुक, दो हेडर जिनको आप एडजस्ट कर पाएंगे, एडजस्टेबल हैं। पीछे मैं थर्ड रो आपको दिखा चुका हूँ। यहाँ पे आपको मिलती है रीडिंग लाइट्स जो कि हेलोजन में है एंड सेंटर में भी आपको यहाँ पे दी जा रही है। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो डुअल टोन कलर में आपको मिलेगा। स्टीयरिंग पे आपको कोई कंट्रोल्स नहीं मिलने वाले, जाहिर सी बात है यहाँ पे कोई म्यूजिक सिस्टम नहीं दिया गया है। एंड आप चाहे तो इसमें एज ए सीरीज इंस्टॉल करवा सकते हैं। टॉप में आपको 9 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जाता है। आप चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे, तो ये इसके मैट ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स, डोर पैड्स की बात की जाए तो सेम आपको बेज फिनिश में देखने को मिलेगा सिंपल से। यहाँ पे देखेंगे ग्रैब हैंडल, यहाँ पे आपको डोर ओपनर, ओ को एडजस्ट करने के कंट्रोल्स। फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो इतना कुछ आपको स्पेस मिलेगा। आगे के दोनों हेडर्स हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाएंगे। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि डुअल टोन कलर में काफ़ी मस्कुलर सा लग रहा है। एंड ये इसकी सीट्स काफ़ी चौड़ी सीट्स आपको मिलती हैं, यहाँ से रेकलाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। नीचे की बात की जाए तो मैनुअल एबीसी पेडल्स। ऊपर की बात की जाए तो idle start stop button, fuel cap opener, headlight leveller और यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स दिए जा रहे हैं। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको यहाँ पे नज़ारा दिखने वाला है। गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं तो बेस वेंट है, यहाँ पे आपको मिलेगी ऐसी कुछ फ्लिप की जिसमें आपको कोई रिमोट की नहीं मिलती, आपको सेंट्रल लॉकिंग बाहर से लगवानी पड़ती है। अब चाबी को लगाते हैं यहाँ पे और गाड़ी का इग्निशन ऑन करते ही आपको मिलेगा analogue instrument cluster. Left side आपको दिया गया आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको मिलता है स्पीडोमीटर जिसके अंदर आपको 180 तक की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। बीच में आपको एमआईडी जिसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी चेक लाइट देखने को मिल जाती है इसके क्लस्टर में। अंदर आपको मिलेंगे दो लीवर जिनके थ्रू आप अपनी एमआईडी को कंट्रोल कर पाएंगे। तो इस लीवर के थ्रू आप अपने एमआईडी को कंट्रोल कर पाएंगे, ट्रिप पे ट्रिप वगैरह यहीं से सेट कर सकते हैं। बाकी टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको और भी डिफरेंट सा क्लस्टर देखने को मिलता है, कलर थीम काफ़ी अच्छी सी देखने को मिल जाएगी। स्टीयरिंग की बात की जाए तो काफ़ी बढ़िया राउंड शेप में आपको मिलेगा। सेंटर में आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो, नीचे आपको मिलता है लीवर जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। वाइपर के कंट्रोल्स आपको दिए गए यहाँ पे, हेडलैम्प्स के कंट्रोल आपको मिलेंगे यहाँ पे। ये तो गई स्टीयरिंग की बात। सेंटर कंसोल की बात करते हैं तो ये इसके एसी के वेंट्स, यहाँ पे आपको कोई म्यूजिक सिस्टम नहीं मिल रहा है, आप बाहर से इसमें लगवा सकते हैं। मैनुअल एसी के कंट्रोल्स एंड यहाँ पे आपको हेजल का स्विच, ये कुछ स्पेस, यहाँ पे आपको 12 का चार्जिंग आउटलेट एंड ये इसका 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, सिर्फ मैनुअल का ही ऑप्शन है यहाँ पे। ये इसकी मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको चार पाउंडों के कंट्रोल्स, ये एसी के वेंट्स रियर पैसेंजर्स के लिए। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको डिसेंट स्पेस देखने को मिल जाता है।
ये तो हो गया फ्रंट डैशबोर्ड। एंड ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मैनुअल डे नाइट IRVM, इधर आपको कोई मिरर नहीं मिलने वाला है। एंड को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ जरूर देखने को मिल जाता है। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर के बाद। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स और प्राइस मैं आपको पहले बता चुका हूँ। तो इसमें आपको ABS with EBD, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning और यहाँ पे आपको मिलते हैं दो एयरबैग्स। प्राइस में आपको जैसा बताया बारह लाख निन्यानवे हज़ार एक्स शोरूम प्राइस का और पंद्रह लाख छः हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड Lucknow पड़ने वाली है। तो काफ़ी बढ़िया इस प्राइस पॉइंट में एक मस्कुलर सी सेवन सीटर एसयूवी आपको मिल रही है। तो ये थी Mahindra Scorpio Classic, कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।